था। मैं आप लोगों को बता दूं कि कुछ लोगों को ये विश्वास नहीं होगा कि इजी टू मॉडरेट मैं बोल रहा हूँ, वो बोलेंगे कि टफ है या मॉडरेट है, लेकिन मैं खुद सेंटर पर जाकर छात्रों से पूछताछ किया हूँ तो जो एवरेज पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनका यही जवाब था कि question easy to moderate level का था और 15 से 20 क्वेश्चन टॉप लेवल के थे। तो इसको टॉप क्वेश्चन नहीं बोल सकते हैं, इजी टू मॉडरेट लेवल का ही क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है पॉइंट नंबर दो में टोटल कैंडिडेट। टोटल कैंडिडेट इसमें अगर मैं बात करूं तो तिरसठ हज़ार के लगभग पीटी एग्जाम को क्वालिफाई किए हैं जो कि मेंस दे रहे हैं। तो मान के चलिए कि साठ हज़ार प्लस ही स्टूडेंट इस एग्जाम में बैठे हैं। नेक्स्ट अगर मैं पॉइंट की बात करूं, पॉइंट नंबर थ्री है नंबर ऑफ वैकेंसी, यानी कि टोटल वैकेंसी कितना है, तो तेरह हज़ार के लगभग इसमें टोटल वैकेंसी है। और ये भर्ती बहुत ही पुराना हो चुका है, 2014 का भर्ती है। और नेक्स्ट पॉइंट है निगेटिव मार्किंग, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। कट ऑफ मार्क्स को प्रभावित करने में निगेटिव मार्किंग का अहम रोल होता है, तो इसमें one by four negative marking भी है। इसके बाद अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं टोटल मार्क्स का, टोटल मार्क्स इसमें हो जाएगा 150 क्वेश्चन है, 150 क्वेश्चन और वन प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर के हैं, तो टोटल 600 मार्क्स हो जाएगा। इसमें 600 मार्क्स का एग्जाम हो जाएगा। उसके बाद मैं आप लोगों को category wise cut off marks बता रहा हूँ। परसेंटेज में अपना मार्क्स अगर आप लोगों को निकालना होगा तो उसमें फोर से मल्टीप्लाई करके अपना टोटल मार्क्स निकाल सकते हैं। मैं कैटेगरी वाइज परसेंटेज में आपको कट ऑफ मार्क्स बता रहा हूँ। एक बार फिर मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये cut off marks study material point YouTube channel के द्वारा सेंटर पर जाकर 500 छात्रों से अलग-अलग सेंटर से पूछताछ करने के बाद तैयार किया गया है। ये कोई ऑफिशियल कट ऑफ मार्क्स नहीं है, लेकिन ये कट ऑफ मार्क्स बिल्कुल ही सही साबित होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ। लेफ्ट साइड में आपको सीरियल नंबर दिखाई दे रहा होगा, उसके बाद कैटेगरी है, उसके बाद मेल फीमेल। तो सबसे पहले मैं अगर कट ऑफ मार्क्स की बात करूँ सीरियल नंबर वन में जनरल कैटेगरी, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपका कट ऑफ मार्क्स अगर आप मेल में हैं 62 से सिक्सटी टू से सिक्सटी सेवन परसेंट आ रहा है तो आपका रिजल्ट निश्चित हो जाएगा। अगर मैं फीमेल में बात करूं तो फिफ्टी से फिफ्टी फाइव परसेंट अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। उसके बाद मैं अगर नेक्स्ट कैटेगरी की बात करूं E W S, E W S category में अगर आप मेल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, आपका कट ऑफ मार्क्स 57 से 62 परसेंट और 47 से 52 परसेंट फीमेल में आ रहा है तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। उसके बाद मैं नेक्स्ट कैटेगरी का अगर बात करूं जो कि बीसी कैटेगरी है, अगर आप बीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपका आपका कट ऑफ मार्क्स 60 से 65 परसेंट मेल में और 48 से 53 परसेंट फीमेल में आ रहा है तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। उसके बाद मैं नेक्स्ट कैटेगरी की बात करूं, उसके पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ लोगों का कमेंट आता है कि सर बहुत ही कम कट ऑफ बना दिए हैं, कुछ लोग कमेंट करते हैं कि सर बहुत ही अधिक बना दिए हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सटीक विश्लेषण के साथ तैयार किया गया कट ऑफ मार्क्स है। अगर आपका इतना आ रहा है तो बिल्कुल आप सेफ जोन में है। चलिए उसके बाद मैं नेक्स्ट कैटेगरी की बात करता हूँ, सॉरी करता हूँ, जो कि कैटेगरी नंबर फोर है ईबीसी। अगर आप ईबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपका कट ऑफ मार्क्स 58 से 63 परसेंट मेल में और 46 से 51 परसेंट फीमेल में आ रहा है तो आपका बिल्कुल ही रिजल्ट होने का चांस रहेगा। उसके बाद मैं नेक्स्ट कैटेगरी की बात करूं जो कि एसटी कैटेगरी है, इसमें सीट थोड़ा कम रहता है, इससे इसका कट ऑफ मार्क थोड़ा अधिक जाता है। लेकिन ये जो मैं बता रहा हूँ, मेल में अगर आप हैं 55 से 60 परसेंट और फीमेल में 42 से 47 परसेंट आ रहा है अगर आपका मार्क, तो आपका रिजल्ट निश्चित ही हो जाएगा। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट कैटेगरी की बात करूं जो कि एससी कैटेगरी है, अगर एससी कैटेगरी की बात करूं, अगर आप मेल से बिलोंग करते हैं तो 55 से सॉरी 50 से 55 परसेंट और फीमेल में 40 से 45 परसेंट अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आपका बिल्कुल ही हंड्रेड।